हेलो इन्वेस्टर डिजिटर स्लेवी चैनल पर आप सभी का दिल से स्वागत करता हूँ दोस्तो इस वक्त की जो मार्केट है अगर आप देखे होंगे आज निफ्टी के अंदर निफ्टी विल्कुल फ्लाइड था मार्केट बंद होते होते 40-50 पॉइंट उपर बंद हुआ लेकिन जिस तरह से मिट कैप, स्मॉल कैप, माइक्रो कैप कंपनियों में आपको एक हैवी सेलिंग प्रेशा देखने को मिल रहा है उससे ज़्यादा तर जो निविसक हैं उनके पॉर्टफोलियों में रेड निसान यानि कि यहां तक तो कई सारे ऐसे हमारे पास व्यूवर्स की क्वैरी आती है कि सर हमारा पॉर्टफोलियो 50-70 पसंट तक डाउन है तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि यह एक नॉमिनल सी बात है इस वक्त की जो सिट्वेशन मार्केट में है जब अ अलाकि निफ्टी में उतना प्रेशर नहीं है लेकिन उसके बावजूद रिशेशन के कारण जितने भी मिट कैप स्मॉल कैप सेयर हैं इनमें डियाइज एफाईज हैवी सेलिंग कर रहे हैं जिसके कारण हमको स्टॉक में लगातार 52 वीक लोग देखने को मिल रहे हैं तो आज हम इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं कि ऐसे मार्किट में कौन से सेयर लें जिसमें आप स्विंग ट्रेट करके कुछ रिटन राप्त कर सकें और एक अच्छा प्रॉफिट गेन कर सकें हैवी प्रॉफिट की बात मैं यहाँ पर नहीं करूंगा अगर इस गिरती मा गिरावट हमको एक दिन में देखने को मिल रही है अगर आप प्रॉफिट में रहते हैं तो इससे अच्छी चीज इस मार्किट में आप के लिए हो ही नहीं सकती है आप में से कई लोग जो मेरा यूट्यू देख रहे होंगे अक्सर उन स्टॉक को बाई भी कर लेते हैं जो 52 वीक लो पर उन्हें मिल रहा होता है उन्हें ऐसा लगता है कि अब इस स्टॉक में इस से ज़्यादा गिरावट नहीं आएगी आप बात कर लें लक्स इंडरस्ट्रीज की जिसमें हमको 4400 रुपीज के आस पास के हाई लगते हुए देखने को मिले थे लेकिन आज स्टॉ को चुछ अश्य रिटरंब्च कर सकें तो आज इस वीडियो के माध्यम से में कुछ उनी रिटर्न के बारे में बात करने वाला हूं जिनमें आप स्विंग करें एक अच्छे रिटरंब्च कर सकते हो जहां पर हमारा एसल रहेगा चार से पांक पर सेंड का लेकिन अप साइ आपने हमारे premium group को join नहीं किया है तो हमारे जो हमारा premium group है उसको हम पूरे seven days के लिए free of cost दे रहें demo के तौर पर link description में दे रखी है आप जाकर उसे join कर लें अगर आप screenshot देखते हैं तो हम यहाँ पर screenshot के माध्यम से कुछ stocks के बारे में आपको दिखाना चाहते हैं जो कॉंपू साफ्ट 25 रुपीज 25 पर से पर recommend किया था टागिट ओपन रखावा था हमने इसके लावा यह गौर call थी हमारी जिसमें हमने आइडिया की call दी थी 87 रुपीज पर buy करने के लिए टागिट रखे थे 98 का यहाँ पर अगर आप देखें तो कॉंपू साफ्ट में आज हमको जिसको हम कॉंपू काम साफ्ट यर के नाम से जानते हैं sort में इसको कॉंपू साफ्ट एनस्टी पर ऐसा नाम आपको मिल जाएगा search करेंगे तो तो यहाँ पर आप देखिए स्टॉक में हाई लगाया है 27 रूपीज का ओपन होता है 20.7 22 रूपी 75 पैसे के ओपर वही लो होता है वहां से एक हैवी वोल्यूम के साथ स्टॉक में जवार्दस बूवमेंट आता है और स्टॉक अभी करेंटली ट्रेड कर रहा है 27 रूपीज के आसपास हाना कि क्लोजिं और कॉंपूसाफ्ट में एक हैवी वोल्यूम के साथ स्टॉक में ट्रेडिंग होते ही देखने को मिली है ऐसा लगता है कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में ये तेजी कॉंटिन्यू रह सकती है तो अगर आप स्टॉक करना चाहते हैं तो आप इन दोनों स्टॉक को अपने इस स्क्रीनशाइ्ट के मद्धिय हम से इन्य स्टॉक के बारें बता रहे हैं लेकिन जो मेरा में फोकस रहने वाला है, वो एichen MRPL के share में रहने वाला है, MRPL के share में कई सारे निविशक जो high price के उपर लेकर फस गये हैं, उन्हें ऐसा लग रहा है कि उन्होंने high price के उपर लेकर कर बहुत बली गलती कर दियो, वो stock में stuck हो गया है, लेकिन दोस्त घबराने की बात नहीं है, सिर्फ MRPL ही नहीं, MRPL में तो तब बहुत कम गिरावट है, अगर आप बात करें, उन stocks की जो large cap हैं, उसके बावजूद भी उसमें लगातार हमें एक panic selling देखने को मिल रही है, अगर आप एंजरवन के shares पर नदर डालें, तो आज stock ने closing दी है, 1,096 रुपीज 90 पैसे के ओपर, हाला कि low जो देखने को मिला था 1,066 का मिला था, और ये stock, अपने high से अगर आप compare करें, तो करीब करीब 40% के आसपास stock down है, ये तो फिर भी गलीमत है, lux जैसे share, जिसमें 4,400 के आसपास का high था, मैंने starting में ही बताया हुआ है आप लोगों को, जिनोंने skip किया होगा हो सकता है, वो point दोंने miss कर दिया हो, इसल आप इन stocks में, उपर के level से trap हो गए हो, stuck हो गए हो, आपको ऐसा लग रहा है कि आप उसमें फस गए हो, तो दोस्त घबराना बिलकुल नहीं है, आप stock market में समझा लिजे, पहले पड़ाव पर हैं, जहां पर आपका परिश्य होने वाली है, आप सभी कि जहां पर आपको सिर् और सिर्फ धैर रखना है, और आप विश्वास मानिए अगर आपके पास fundamental strong company के share हैं, तो आपको कुछ दिन की दिक्कत है, उसके बाद जब market में recovery आएगी, सब कुछ normal हो जाएगा, तो सबसे पहले आपको इन stocks में तेजी देखने को मिलेगी, और हो सकता है जो आपके portfolio में 50 60% का loss है, वो आपको मात्र हफ्ता बर 15 दिन में recovery देखने को मिले, जिस दिन से market में recovery आना start होगी, कॉम्पू कॉम्पू साफ्ट जो शेयर हैं, इसको आध हमने इसलिए ट्रैप, इसको आध हमने ऐसे पकला, क्यूंकि अगर आप यहाँ देखें, इस टॉक ने 10 जून को करीब 19 रुपय का low बनाया था, वहाँ से एक sharp rally देखने को मिली है, और एक heavy volume के साथ इस टॉक में फिर से bounce back देखने को मिल रहा है, उसके बाद आप यहाँ अगर देखें, तो यहाँ पर एक lower low था, फिर जो दूसरा low बना है या उससे उपर का label था, यानि या इस टॉक ने यहाँ सपोर्ट लेकर एक फिर से उपर से rebound हुआ है, यानि कि यहाँ से स्टॉक में लगतार तेजी देखने को मिल सकती है, ऐसा हमें लगता है, तो अगर आप इस स्टॉक में निवेश करना चाहते हैं, या निवेशित हैं, तो हो सकता है इस स्टॉ लूम में करीब 46 पसंग का इजाफा देखने को मिला था, स्टॉक ओपन होता है 91 रुपीज 50 पैसे के उपर, और यहाँ पर 94 रुपीज 40 पैसे का हाई भी बनाता है, लेकिन उसके बाद जिस तरह से एक पैनिक सेलिंग देखने को मिली थी, करीब 20 पसंग के आसपास इस 75 रुपीज 70 पैसे का लो बनाया है, क्लोजिंग जो स्टॉक में दी है, वो 76 रुपीज 70 पैसे के दी है, तो यहाँ पर क्या है, अगर आपका व्यू लॉंग टरम का है, आप इसमें पहले सही थसे हुए हैं, तो आप चाहो तो यहाँ पर आवरेज कर सकते हो, अगर आप स् अभी हाली में देखने को मिला था, 127 और यहाँ पर जो 52 वीक लो है, वो 37 रुपीज का है, लेकिन अभी स्टॉक आपको कितने मिल रहा है, 74 रुपीज, 76 रुपीज के आस पास, तो यहाँ एक वैल्यू बाइंग हो सकती है, इस इसी कोई गारंटी नहीं है, कि यहाँ पैसे का, और यहाँ पर अगर आप देखें, तो यहाँ से जो गिरावट है, वो बहुत ही नॉमिनल है, लेकिन जो अप स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं, वो पहला टार्गिट यहाँ पर रहने वाला है, 89 रुपीज का, तो यहाँ पर करीब करीब अगर आप current price से compare करते हैं, तो करीब 17% के अप movement के chances इस stock में देखने को मिल सकते हैं, यानि risk कम है, reward जादा है, तो आप इस stock पर नजर बना कर रखें, एक शांदा return आपको यह stock दे सकता है, अगला यहाँ पर इसी जो हमने बताया आपको ITI, ITI पर भी आप लोग नजर रखिएगा, क्योंकि इसमे एक heavy volume के साथ, आज stock में तेजी देखने को मिली है, और यह तेजी हो सकता है, दो से दीन दिन continue रहे, तो यह वो stocks थे, जिनके माध्यम से मैं इस वीडियो में आपको बताना चाहता था, जिसमें आप swing trading करके एक अच्छे return ले सकते हैं, I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आ मिलते हैं अपने नेक्ट वीडियो में, तब तक के लिए जैहिन, जै भारत!